नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। शिक्षक भर्ती से संबंधित लेटेस्ट अपडेट आपके सामने है। यहाँ पे सूत्रों से खबर आ रही है कि आज पुनः मुलाकात की गई है आदरणीय श्री जितेंद्र शुक्ला जी से, जो डीपीआई हैं। और यहाँ पे कुछ बिंदुएँ सामने आ रही हैं, जिसमें पहला तो है कि एडिशनल लिस्ट, इसके बारे में पहले भी बताया जा चुका है। एडिशनल लिस्ट अर्थात पहली सूची के बाद जो अगली सूची आएगी, दूसरी सूची, उसके बारे में पिछले वीडियो में जिस तरह से मैंने बताया था कि पहले सूची में जो अपात्र हो जाते हैं या एब्सेंट हो जाते हैं या कुछ और कारण से ज्वाइन नहीं करते या सहमति नहीं दे पाते, कुछ भी कारण से रिक्त रह जाता है पद पहली सूची में, तो दूसरी सूची उनके लिए फिर से निकाली जाती है। तो यहाँ पे ऐसा लिखा है कि 125 ना करके पिछले वेरिफिकेशन अर्थात पहली सूची में जो शेष रह गया पद उसके लिए दूसरी सूची जारी होगी उतने कैंडिडेट के लिए, ऐसा इसमें लिखा हुआ है। अपात्र के बाद बचे हुए पदों को जोड़कर लोगों को बुलाया जाएगा, तो बचे हुए लोगों को बुलाया जाएगा, क्योंकि ये जो सूची निकली थी ये चयन सूची थी, प्रावधिक चयन सूची, जितने पद थे उतने के लिए वेरिफिकेशन लिस्ट जारी किया गया था। अब उसमें जो अपात्र निकलेंगे, जो एब्सेंट हो जाएंगे, जो ज्वाइन नहीं करेंगे, जो सहमति नहीं दे पाएंगे या अन्य और कोई कारण से रिक्त हो जाएगा पद पहले वेरिफिकेशन से, तो दूसरी सूची निकलेगी उस शेष पदों के लिए। भर्ती प्रक्रिया क्रमवार होगी, पहले व्याख्याता, फिर शिक्षक, फिर सहायक शिक्षक। ऐसा इसलिए ताकि जो तीनों में चयनित हैं वो किसी एक में ही जाएं और किसी भी तरह का टकराव ना हो। अर्थात व्याख्याता वाले व्याख्याता ज्वाइन कर लेंगे, सहमति दे देंगे, उनका कंफर्म हो जाएगा कि व्याख्याता में हो रहा है, तो वो शिक्षक और सहायक शिक्षक में अपना वेरिफिकेशन नहीं कराएंगे और इससे पीछे रैंक वाले जो कैंडिडेट हैं उनको मौका मिलेगा। लेकिन इसमें गारंटी क्या रहेगी वो आगे पता चलते जाएगा, क्योंकि कुछ ऐसे भी रहते हैं जो स्थान को देखकर ऊंचे पद को भी छोड़ के नीचे पद में रहना पसंद करते हैं। लेकिन आगे आगे ये प्रक्रिया स्पष्ट होते जाएगी, ब्लॉकिंग सिस्टम वगैरह वगैरह। और भर्ती प्रक्रिया क्रमवार होगी, ये हो गया। पारदर्शी होगी प्रक्रिया, बिल्कुल पारदर्शी होगी, अर्थात आपको पूरी जानकारी दी जाएगी कौन पात्र कौन अपात्र, कितने कैंडिडेट उपस्थित कितने अनुपस्थित, इस यही है पारदर्शिता। वेबसाइट बनने के बाद प्रक्रिया बहुत तेज़ी से इंजीनियरिंग कॉलेज के तर्ज पे होगी, ऐसा लेटेस्ट न्यूज़ आ रहा है। इंजीनियरिंग कॉलेज के तर्ज पे मतलब जिस तरह से इंजीनियरिंग कॉलेज में ऑनलाइन काउंसलिंग होती है, उनको सीट अलॉटमेंट होता है, उस तरह का यहाँ पे संकेत दिख रहा है। तो ये तो पूरी तरह से वही हो गया ऑनलाइन पद्धति, जिसमें प्रेफरेंस भरो और उसके आधार पे आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है। उसी प्रकार हमको स्कूल अलॉटमेंट हो जाए वेरिफिकेशन के बाद ऑनलाइन तरीके से। मंगलवार तक वेबसाइट तैयार हो जाएगी। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि मंगलवार तक वेबसाइट तैयार हो जाएगी। आज मेरे ख्याल से शुक्रवार है तो मंगलवार तक वेबसाइट तैयार हो जाएगी। तो ये बहुत बड़ी खबर है, तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।